आज बात करेंगे AMD के बारे में, AMD ने CES 2020 में क्या announcement की है, क्या launches वगएरा की है, उसके बारे में बात करेंगे, काफी interesting event था, तो मुझे लगा share करना तो बनता है, काफी नए चीज़े भी AMD लाया है, इस होजे से भी मैं आप लोगे शेयर करना जाता हूँ, Intel जाता है, इसका event ब तरफ से जो कि rival करें, Intel को और उनकी stock problem भी थी, बहुत जादा Intel की तो उससे fight कर सके, और OEMs जो थे, brands भी थे, laptop partners भी थे, वो भी चाहते थे कि कुछ नया market में आए, जो कि हम alternate provide कर सके, user, alternate provide कर सके users को तो यहाँ पर Ryzen ने, sorry, AMD ने launch कर दी है, अपने Ryzen 4000 laptop AP use, जो कि सही में काफ 7 nanometer में base drawing, यह वो ही 7 nanometer और Zen 2 architecture है, जो हमें desktop में देखने को मिलता है, laptop में हमें अब तक जो AMD के दरफ से processors मिलते थे, वो quad core रहते थे और पुराने 14 nanometer और Zen Plus architecture में थे, नया कुछ नहीं था यहाँ पर, यहाँ पर shift हुआ है, एक काफी बड़ा 4000 APUs हैं, जैसे कि Ryzen 7 4800U, 4800H औ वहाँ पर हमको 8 course stream thread मिलते हैं, up to 4.2 gigahertz की frequency मिलती है, boost frequency, base frequency U series की थोड़ी कम है, H series की base frequency काफी अच्छी है, तो इस वज़े से उसकी TDP value हो काफी जादा है, U series की TDP value 15 watt है, और जो H series 4800H है, Ryzen 7 4800H है, उसकी TDP value 45 watt है, तो base frequency महा जाद है मिलती है, बट performance पर हमी महा थोड़ी AMD यहाँ पर RDNA, new navy GPUs वगरे यूज़ करेगा, लेकिन मुझे कही न कहीं लग रहा था कि Vega को ही यूज़ करेगा, जो कि काफी लंबे समय से यूज़ करता रहा है, और काफी जादा matured भी है, तो यहाँ पर according to AMD, यह matured Vega course है, और काफी जादा fast है, अपने previous generations है, तो graphics performance भी आप आपको यहाँ पर काफी जदा अच्छी मिलने वाली है, और according to AMD, यह Intel के 10th generation isolate, 10th generation isolate, 10 nanometer होले, जो CPUs है, उससे काफी ज़्यादा fast रहेंगे, और यह जो CPUs है, वो आपको quarter one 2020 में market में available होना शुरू हो जाएंगे, laptop partners के तरफ से, तो overall काफी अच्छा लगा मुझे सुन के, कि लगता लेकिं मुझे लगता कि इनके साथ अब वो चीज़े हमें नहीं देखने को मिलेगी, कफे चाप performance मिलेगा इन चिप्स में, let's hope कि अब देखते हैं, रिव्यूस बगर ऑफिशली क्या आते हैं, उसके बारे हम एंड, जो हमारा एंड क्या बना चाहिए है, final verdict बना पा और according to AMD यह NVIDIA के GTX 1660 Ti से fast है, उसी के price comparative में रखा गया है, अब हमें official reviews वगरा उसके लिए वेट करना पड़ेगा, लेकिन according to AMD यह 1660 Ti से fast है, उसको compare, उस सो compete करेगा, तो जिस price point में launch हुआ है, maybe यह ऐसा हो सकता है, but we have to wait for the official review, price थोड़ी सी कम रहती, तो जादा अच्छा र यह finally किस price में, AMD कभी कभी launch के बाद ही price कम कर देता है, यह 21st January से worldwide available हो जाएगा, तो 21st January जाद दिन नहीं है, थोड़े दिन में आपको 5600 XT आप purchase कर सकते हैं, वहीं पर AMD ने जो graphics है, जो 5600 XT है, 5500 XT है, 5700 है, उनकी mobile version भी launch कर दिए है, 5600 M, 5500 M, 5700 M, तो यहाँ पर basically AMD ने कह है, जो 5500 XT है, उसे आप अच्छी 1080P gaming कर सकते हैं, और जो 5600 XT है, उसे आप ultimate 1080P gaming कर सकते हैं, प्रस यहाँ पर उनका 1440P में, आप 5700 series के जो graphics card उन में, आप 1440P में एक अच्छी gaming कर सकते हो, तो यहाँ पर दो टायर तो AMD ने भर दिया है, ब्लेट सो फॉर दी 4K version में, यहा और future कया आता है, क्योंकि AMD ने इसके बारे में कोई बात ही मुझे उमिद थी कि यहां पर AMD कुछ इसके पार हम बात करेगा लेकिन AMD ने कुछ बात नहीं करी है इसके उपर तो ये मुझे भी ठीक नहीं लगा AMD कुछ ना कुछ तो बताना चाहिए था इसा suspense मनी रखना चाहिए था देखतें, Computex बगरा में और बाकी जो आगे इवेंट्स बगरा हैं उसमें क्या देखने को मिलता है प्रस यहां पर AMD ने नया Threat Ripper Processors है, प्रोसेसर उसको लॉंच किया 3990X जहां पर हमें 64 Core और 128 Threats मिलते हैं Boost Frequency मिलती है 4.2, 4.3 GHz के आस पास में लेकिन इतनी ज़्यादा Higher Core Count के साथ इस CPU आते हैं जिनका Content Creation में काफी ज़्यादा Processing Power चाहिए, ज़्यादक से ज़्यादा कोर्श चाहिए, उन्हीं को ये CPU लेना चाहिए क्योंकि ये CPU महगा भी है और उन्होंने इस CPU को Compare किया है Dual Xeon CPU से जो कि around 20,000 डालर का Package है और ये आपको वही 3,990 डालर में करके दे रहा है ऐसा AMD ने कहा है क्योंकि वहाँ पर रेंटर टस्ट वगरा करें थे तो उसी साब से जो ज़्याद रिपर है वो ज़्यादा फास्ट है ज़्यादा जल्दी उस टासो कर रहा है वीरे रेंडरिंग को Compare to Intel का Dual Xeon सेट अप और इसका जो सीने मेंच में स्कोर है वो 25,000 किता है 25,399 याने इतना दा हाई स्कोर है सीने मेंच में तो देखते हैं इसका ओफिशल रिव्यू बगरा जब आता है उनके तरफ से लेकिन ऐसा देखके तो लगता नहीं कि Intel मूड में है कि कुछ करना आराम से बैठे हैं बस कुछ ऐसी लग रहा है मुझे सो गाइस एक को शेयर करना था AMD के बारे में काफ ज़्यादा इंट्रस्टिंग लगा मुझे AMD का इवेंट जैसे जो जो एक्सपेक्टेड थी वो चीजे लाँच हुई एक दो चीजे छुट गई है लेकिन ठीक है नियर फ्यूचर वो कॉंपिटेक्स वगरा जो अधर इवेंट्स होगरा तो देखते हैं नियर फ्यूचर क्या होता है इंटल को अब लैप्टॉप सेग्मेंट में भी तगड़ा कॉंपिटिशन मिलने वाला है जिससे आपसे इनका चल रहा है ना बरताव तो मुझे लगता है कि यह चीज होना जरूरी था शाथ उम्मेंट करinson अपको वडियो पसंद आयोगे तो अगर आको वीडियो पसंद आई से शार करें चेयरर करें फिल्कुली मत भूलेगा अगर आपे वीडियो यूटीब पे देख रहा है तो हमाझाशन सब्स्राइब पर रहें फेस्बूफ में देख करें तो पेच्च को लाइक करेगा, दिसी प्रतुन नाल वेना, दिए गाइज दिने ने नेक्स वाल